नमस्कार, मैं प्रोफेसर अमित कुमार, आज 5 अक्टूबर 2020 है और आज हम पढ़ेंगे कार्बोहाइड़ेट्स के बारे में सो कार्बोहाइड़ेट्स हमारे नॉर्मल जिंदगी के लिए, डेली लाइफ के लिए बहुत जादे इंपोर्टेंट है और नॉर्मली कार्बोहाइड़ेट्स से हमें इनर्जी मिलती है तो पढ़ते हैं, इनर्जी दाट इज नीड़ेट्स के लिए, जिंदा रहने के लिए, हम कार्बोहाइड़ेट को खाते हैं कार्बोहाइड़ेट्स, प्राइमेरिली स्टार्चेस, आर लीस्ट एक्सपेंसिव, जो कार्बोहाइड़ेट्स है, उसमें तमाम तरह के पॉलिसेकराइड हैं, जिनमें स्टार्च आता है, जो की काफी सस्ता है, और ये हमारा मुख्य भोजन का शुरोत है Easily obtained and readily digested form of fuel, आसानी से हमें मिल जाता है, जो की धान, ये हुजवार, बाजरा, मक्का में होता है, आसानी से digest हो जाता है, मतलब की ये हमारे शरीर में पच जाता है, और वो हमें fuel देता है, इनर्जी देता है composition के बारे में बात करेंगे composition are so carbohydrate are organic compounds composed of carbon hydrogen and oxygen with the later elements in the ratio of 2 ratio 1 and the general formula is Cn, H2n, On they are viewed as hydrogen carbon atom so यह general formula है normally C6, H12, O6 carbohydrate is आगे हम बात करते हैं classification, simple and complex तो carbohydrates की यहां पर classification की गई है तो दो तरह के यहां पर carbohydrates बता रहा है पहला है simple carbohydrate और दूसरा है complex carbohydrate अब simple carbohydrate में आता है monosaccharide and disaccharide यह दोनों है simple carbohydrate अब यहां पर हम monosaccharide की बात करेंगे तो monosecride में दो category होती है परहली है aldoses की और दूसरी है ketosis की تو ketosis का example आता है fructose आता है अब यहाँ पे फिर आ जाता है aldoses की फिर से 4 category आती है 4 category में से फिर हम यहाँ पे बाते करेंगे जो पहली category होती है वो triosis की होती है जिसमें 3 carbonateum होता है इसका जो एग्जामपल है उदारण है glyceral डिहाइड है और जो दूसरा है tetrosis इसमें आता है चार carbon atom और इसका जो एक्जामपल है erythrose है उसके बाद से आता है pentosis pentosis में होता है 5 carbon atom और इसका एक्जामपल है ribose और gyloze उसके बाद से आता है hexosis इसमें होते हैं six carbon atom और इसका जो example है glucose है normally हम daily life में glucose की मातरा को लेते हैं हमारी body glucose बहुत जल्दी से absorb कर लेती है और energy provide करती है अब हम बाते करेंगे complex carbohydrate के बारे में इसमें आता है polysaccharide इसका जो example है starch and glycosin जादे मातरा में हम starch को ही खाते हैं अब polysaccharide में भी दो category आ गई है अब इसमें पहला आता है homopolysaccharide और दूसरा है heteropolysaccharide तो homopolysaccharide में आता है starch और dextrin जो की हम जादे मातरा में खाते हैं उसके बाद से आता है heteropolysaccharide में hyaluronic acid so carbohydrate जब भी हम खाते हैं तो पहले मैं आप लोगों को बता दिया हूँ कि ये मुख्य सोर्स है किसका energy का ये जो आपका subject है nutrition का ये nutrition के point of view से मैं ये lecture ले रहा हूँ carbohydrate का अगर food के ministry point of view से मैं दूसरा lecture लूँगा अगर food के ministry के हिसाब से carbohydrate को पढ़ना है ये सिर्फ और सिर्फ nutrition के point of view से मैं lecture ले रहा हूँ क्योंकि subject आपका nutrition का है आगे मैं आप लोगों को बताता हूँ carbohydrate के बारे में so carbohydrate are classified depending on the number of sugar units they contain as simple carbohydrate and complex carbohydrate अब उसमें carbon के जो units हैं कितने हैं उसमें carbon number उसके हिसाब से depend करता है कैसा रहेगा पहला आता है इसमें monosaccharide and disaccharide make up simple carbohydrate called simple sugars containing one and two sugar units respectively अब यहाँ पर क्या बिल्कुल clear दे रखा है कि monosaccharide और disaccharide है वो किस से बनते हैं वो simple sugar बोलते हैं और उसमें एक या फिर दो sugar units जुड़े रहते हैं मैं आपको food chemistry के या food by chemistry के chapter में या subject में आप लोगों को उनके structures के बारे में पूरा detail में आप लोगों को बताऊंगा बहुत जल्द भी उसका lecture डालने वाला हूँ so polysaccharide called complex carbohydrates are structurally larger and more complex than simple sugars बहुत ही क्लियर दे रखाए कि polysaccharide जो हैं उन्हें complex carbohydrate कहते हैं जो कि structurally क्या होते हैं बड़े होते हैं और काफी ज़्यादे complex होते हैं इसमें पहले ही बता दिया हूँ कि starch है वो complex carbohydrate में आता है polysaccharide आता है और यह simple sugar से काफी ज़्यादे complex होते हैं they include starch, dietary fiber and glycogen यहाँ पर उदाहरन भी दे रखा है आगे हम फिर से बाते करेंगे there are two main classes of monosaccharide based on the carbonyl group present in them they are aldosis and ketosis so aldosis की category में आता है glucose containing the aldehyde group जिसे हम CHO बोलते हैं and ketosis जिसका example होता है fructose containing the ketone group C double bond O अब जो ketone है आप लोगों ने ketone और ketosis और यह keto diet के बारे में अगर नाम सुना होगा तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि अगर carbohydrate की बात हो रही है so normally keto diet अभी कुछ दिन पहले ही किसी की death हुई है और बोल रहे थी कि वो keto diet ले रही थी तो यह भी अगर आप food technologist हैं तो keto diet के बारे में आपको जानना जरूरी है basically keto diet होता क्या है इसमें हम carbohydrate की जो मात्रा है वो बहुत ही कम कर देते हैं लगबग जहां तक मेरी जानकारी के मताबिक 50 gram या फिर उससे कम एक दिन में हम carbohydrate की मात्रा लेते हैं और बाकी हम जो food लेते हैं वो fat based food होता है और protein based food होता है ऍथमें जाने तरमात्रा हम protein की ही लेते हैं अब क्या होता है यह body को grow करने के लिए run करने के लिए energy के लिए move करने के लिए इनर्जी के जरूत पड़ती है औभ वो energy कहां पे complete होती है वो carbohydrate से complete होती है अब हमने कार्वो हाइडरेट लेना ही बंद कर दिया तो मैंने आपको पहले बता रखा था कि एक ग्राम कार्वो हाइडरेट खाने से 4 किलो कैलोरी हमें इनर्जी मिलती है और एक ग्राम प्रोटीन खाने से हमें 4 किलो कैलोरी इनर्जी मिलती है और सेम वैसे ही एक ग्राम फैट लेने से हमें 4 किलो कैलोरी इनर्जी मिलती है अब होता क्या है कीटो डाइट में कि हम कार्भो हाइडरेट छोड़ देते हैं अब बाडी क्या करती है इनर्जी के लिए प्रोटीन और फैट के उपर डिपेंड हो जाती है प्रोटीन और फैट को बर्न करना शुरू करती है मतलब की डाइजेस्ट करना शुरू करती है और उस से ये अपना इनर्जी लेना शुरू करती है अब जो लोग फैट फैटी लोग होते हैं जिनमें फैट जादे होता है ओबीज जो लोग होते हैं तो उस case में क्या होता है जो लोग keto diet सुरू करते हैं तो उनका जो fat burn होना शुरू हो जाता है लेकिन एक चीज ध्यान रखना है कि keto diet जादे दिन तक नहीं रखना है जादे दिन तक रखेंगे तो आपका वजन बहुत कम हो सकता है और body में बहुत जादे problems हो सकती है और एक और जो चीज खास बात है kidney stones की problems हो सकती है तो कोशिश करें कि balance diet लें ना कि keto diet पे आप depend रहे है keto diet की अगर यहाँ पर बात चल रहे थी तो keto diet का जो प्रश्ण बनता है क्योंकि यह nutrition का subject है इसलिए मैंने इसके साथ में जिक्र किया और भी अगर आप लोग को keto diet के बारे में अगर जानना होगा तो live lecture में आप मेरे से पूछ सकते हैं आगे हम बात करते हैं aldoses are further divided into trioses, tetroses, pentoses and hexoses based on the number of carbon atom so अब इनके जो structure भी मैं आप लोग को बनाना सिखाऊंगा बहुत आसान है मेरे पास एक trick है जिसके वज़े से आप इनके सब के structure आसानी से बना सकते हैं और इसका मैं separate lecture लूँगा so the common disacrites are maltose, lactose and sucrose ये बहुत important है हर questions में, हर examinations में, competitive examinations में पूछता है कि disacrites के नाम बताइए तो disacrites के जो नाम है maltose, lactose and sucrose which are hydrolysis yield two monosacrite unit अब ये इनकी hydrolysis होती है तो दो monosacrite के unit मिलते हैं इनसे अब कैसे होती है ये अगर दो glucose glucose मिलेंगे तो उससे maltose बनता है, right मतलब maltose उसकी hydrolysis होई, glucose plus glucose और याद रखिएगा कि हमारी जो body है glucose को ही absorb करती है, body में कोई भी चीज़ आप खाते हैं, so body में वो जाती है और वो breakdown होती है और glucose में convert होने के बाद से ही फिर हमारी body को energy मिलती है, so maltose, glucose plus glucose क्या बनेगा, maltose किस में आया, disacride में, फिर आगे बाद आती है, lactose, lactose की hydrolysis करते हैं, breakdown होता है, क्या होता है, glucose plus galactose या फिर ऐसे बोल दीजिए, glucose और galactose दोनों जब मिलते हैं, तो क्या बनता है, lactose बनता है अब फिर से यहां प्या है, sucrose, sucrose की hydrolysis होई breakdown हुआ, किस में आया, glucose plus fructose दूसरे भाशा में कह सकते हैं, fructose और glucose, अगर यह दोनों जवाइन होते हैं, तो क्या बनते हैं, sucrose बनते हैं अब आगे हम बात करते हैं, polysacride have high molecular weight and are insolubal in water इनका जो molecular weight होता है, polysacride का, यह insolubal होते हैं, water में, मतलब की घुलंच सील नहीं होते हैं और काफी ज़्यादे यह complex होते हैं, starch है, pactin भी polysacride में आता है, dietary fibers polysacride में आता है so they are in the form of long chains, either branched और unbranched, so यह branched वाले chain में भी हो सकते हैं और unbranched chain में भी हो सकते हैं, आगे हम बढ़ते हैं, the polysacride are further classified into groups depending on the products, they yield on hydrolysis, so यहाँ पे जो दिया हुए, homo polysaccharides yield only one time of monosaccharide units of hydrolysis जैसे की starch, dextrin, cellulose और glycosin, ध्यान देना, the polysaccharide the polysaccharide are further classified into groups, depending on the products, they yield on hydrolysis so homo polysaccharide yield only one type of monosaccharide, जो homo polysaccharide है, वो सिर्फ एक तरका monosaccharide देता है, और unit of hydrolysis जिसमें की starch है, dextrin है, cellulose है और glycosin है so आगे पढ़ते हैं, hetero polysaccharide yield more than one type of monosaccharide units, अब इसमें क्या है, heparin है, hyaluronic acid है, so heparin is an anti-coagulant found in the liver, याद रखिएगा, यह competitive examination का question है, heparin is an anti-coagulant found in the liver, spleen, lungs and blood, आगे है, hyaluronic acid is found in the umebical cord, synovial fluid and vitreous humor, it has a lubricating action, lubricating action का का काम करता है, in the tissues, it forms an important part of cementing ground substances, मतलब कि आप कह सकते हैं कि मजबूती परदान करता है, हमारी body, जो vital organs हैं, उनको भी यह liberating का काम कर सकता है, और अच्छे से रखता है, so it tissues, it forms an important part of cementing grounds substance, the sugar are also classified as reducing and non-reducing sugar, the reducing properties attributed to the free aldehyde or ketone group, आगे भी discuss करेंगे इसके बारे में, अब यहाँ पर शुरू होता है, जो main आप लोग का lecture है, उसके बारे में, carbohydrate perform the following function, याद रखिएगा, यह मैं nutrition के point of view से ले रहा हूं, so energy उससे मिलती है, the principal function of carbohydrate is to serve as a major source of energy for the body, major source है, किस के लिए body के लिए main source है, energy उससे मिलती है, each gram of carbohydrate yield 4 kilo calorie of energy, regardless of its source, in Indian diet, 60 to 80% of energy is derived from carbohydrate, normally मैं पहले भी discuss कर चुका हूं, vary करता है, 60% normally होता है, 50 से 70 भी हो सकता है, और Indian diet में 60 से 80% तक हम energy जो है, carbohydrate से लेते हैं, क्योंकि अभी भारत developing countries में है, अभी भी develop कर रहा है, तो यहां पे अभी जादे तरह हम portion, carbohydrate से लेते हैं, अब आगे बात करते हैं, glucose के बारे में, glucose is indispensable for the maintenance of the functional integrity of the nervous tissues and is sole source of energy for the proper function of the brain, brain की proper functioning के लिए glucose की आशकता परती है, ऐसा part है, जिसको हम नजर अंदाज नहीं कर सकते हैं, indispensable part है, जो कि हमारी body के लिए बहुत ज़्यादे जरूरी है, energy के लिए बहुत ज़्यादे जरूरी है, prolonged lack of glucose may cause irreversible damage of the brain, अगर जादे समय तक अगर हम glucose नहीं लेते हैं, तो brain में भी damage हो सकता है, आगे फिर हम बाते करेंगे, protein sparing actions के बारे में, carbohydrates exert a protein sparing action, if sufficient amount of carbohydrates are not available in the diet, the body will convert protein to glucose in order to supply energy, अब अगर माली जी की carbohydrate अगर हम नहीं लेते हैं, तो पहले मैं आप लोगों को बता रखाओं कि एक gram protein लेने से भी 4 kilo calorie हमें energy मिलती है, तो अगर जादे time तक अगर carbohydrate नहीं लिए, तो body क्या करती है, कि protein से energy लेना शुरू कर देती है, मैंने keto diet के मैं अभी कुछ दिर पहले ही बात किया था, so keto diet तक पहुंचने में आदमी को 3-4 दिन में वो maintain होना पड़ता है, शुरू आदम अगर keto diet को शुरू करता है, तो उस condition में में, body protein से ही energy लेना शुरू कर देती है, so hence to spare proteins for tissue building, carbohydrate must be supplied in optimum amount in the diet, this is called the protein sparing action of carbohydrate, so यहाँ पर protein अपना work करने लगती है, अब यहाँ पर फिर से आ गयाता है, fat metabolism, so इस condition metabolism में, fat metabolism में, carbohydrate are essential to maintain normal fat metabolism, carbohydrate हमारी body के लिए जरूरत है, जो की हमारी body में, fat की जो metabolism है, उसके लिए काफे जादे important है, insufficient carbohydrate in the diet, result in larger amounts of fat being used for energy, then the body is equipped to handle, this leads to accumulation of acidic intermediate products called ketone bodies, मतलब आप यह समझ लिजी की body में ketone bodies नहीं बनना चाहिए, अगर यह बनेंगे तो problems होनी शुरू हो जाएंगी, आगे फिर हम बात करते हैं, synthesis of body substances, so carbohydrate add in the synthesis of non-essential amino acids, glycoproteins which function as antibodies and glycolipids which form a part of cell membrane in the body tissues, especially brain and nervous system, अब यहाँ पर clear दे रखा है, carbohydrate add in the synthesis of non-essential amino acids, अब non-essential amino acids क्या है, पहले मैंने जिक्र करके रखा है कि जो यह protein की छोटी unit है, non-essential उसे कहते हैं कि हमारी body को बाहर से जिस protein को नहीं लेना होता है, वो non-essential में आते हैं और जो essential amino acids होते हैं, जो कि हमें बाहर से लेना पड़ता है, जो कि eggs से लेते हैं, meat से लेते हैं, और तमाम तरह के plant protein से हम लेते हैं, तो यहाँ पर carbohydrate फायदा यह कर रहा है कि amino acids, non-essential amino acids हैं, उनको बना रहा है, उनको synthesize करने में help कर रहा है, दूसरा क्या कहता है, glycoprotein which function as antibodies, अब शरीर के प्रतिरोधक शम्ता को बढ़ाने के लिए भी यह काम करता है, जो कि यह glycoprotein मनाता है, और आगे जो बढ़ाता है, glycolipids, which form a part of cell membrane in body tissues, especially brain and nervous system, मतलब कि यह nervous system को भी नरिस करता है, और उसके जो cell membrane के और जो body tissues हैं, उनमें भी यह काफी ज़्यादे अच्छा work करता है, अब आगे बात करेंगे, लेक्टोस remains in the intestine longer than other disaccharide and thus encourage growth of beneficial bacteria, अब जो लेक्टोस है, अब लेक्टोस मेंली जो होता कहाँ पे है, तो यह milk sugar है, लेक्टोस को, हम milk sugar भी बोलते हैं, तो यह ज़्यादे टाइम तक हमारे intestine में रहता है, और उससे फायदा क्या होता है, कि encourage growth of beneficial bacteria, हमारी जो intestine का microbial flora है, जो इसमें micro organism है, beneficial micro organism को यह का क्या करता है, बढ़ाता है, आगे हम बात करते है, precursor of nucleic acid, so carbohydrate and products derived from them, serve as precursor of compound like nucleic acid, connectivity issues, matrix and galactosides of nervous system, totally अब जी जो carbohydrate है, यह nucleic acid को भी provide करता है, यह भी हमारी body के लिए काफी ज़्यादा beneficial है, आगे हम बात करते हैं, detoxification function, so glucuronic acid, a metabolite of glucose, serve as a detoxifying agent, मतलब कि हमारी body में जो भी toxic substances है, उनको भी क्या करता है, कम करता है, detoxify करता है, detoxifying मतलब कि जो आप कह सकते हैं, simple भाशा में, जहरी ले, जो चीजे होएं, उनको भी क्या करता है, कम करता है, खतम करता है, तो detoxification, detoxification का भी इसके पास function है, so it combines with harmful substances containing alcohol और phenolic group, converting them harmless compound, which are later excreted, यह क्या करता है, जो harmful substances हैं, जो खराब substances हमारी body में, जिसमें की alcohol है, या फिर phenolic group है, so, यह क्या है, converting them to harmless compound, so, जो harmless compound में क्या कर देता है, convert कर देता है, जो की हमारी body से बाद में निकल जाता है, आगे फिर हम बात करते हैं, roughness of diet, यह बहुत important है, नॉर्मली जो constipation के जो लोग होते हैं, उनके लिए काफी जादे जरूरी है, dietary fiber की बारे में भी बात करें हम कुछ देर बारे में, जो constipation के लोग हैं, वो जादे तरमातर में, अगर dietary fiber लेते हैं, उनके लिए काफी जादे beneficial होता है, तो, insoluble fibers known as composite carbohydrate can absorb water and give bulk to the intestinal contents, which add in the elimination of waste produced by stimulating pre-stelastic movement of the gastrointestinal tract. तोटली यह जो रफेज का काम करता है, फूड लेते हैं, उसमें bulkneck प्रोवाइट करता है, bulkness भारीपन प्रोवाइट करता है, water को अबजॉर्ब करता है, bowel movement को सही करता है, intestinal tract में जो bowel movement होती है, उसको आसानी से करता है, और जो हमारी बाडी में जो सब फूड जो digest हो जाता ह है, constipation नहीं होती है, उसके बाद से जो लोग जो जिनको मोटापा जाते हैं, अगर वो अच्छे मातरा में dietary fiber लेते हैं, तो उनके लिए काफी जादे beneficial होता है, जो की further जो चलके उनको उनका weight reduce करता है, cholesterol level reduce करता है, आगे है, food sources of carbohydrate, कौन-कौन से sources हैं carbohydrate के, so cereal grains, roots and tubers are the major source of starch, so cereal grains है, धान गेहुजवार बाजरा मक्का, roots हैं जैसे गाजर है, मूली है, tubers है, जैसे की potato है, so यह सब major source है, किस चीज के starch की है, याद रखना आप लोग, जो starch है वो polysaccharide है, so हम polysaccharide को ही खाते हैं, धान गेहुजवार बाजरा मक्का इन सब चीज में मिलता है, और दू करते हैं, थोड़ा type and sources है, इसके बारे में थोड़ी बहुत हम बाते कर लें, so carbohydrate में आता है, यहाँ पर monosaccharide, monosaccharide में क्या क्या है, glucose, fructose, galactose और maltose, यह किस में आ गए है, monosaccharide में आ गए, अब food के sources कौन कौन से है, fruits, honey, corn syrup, fruits, honey, किस के लिए, glucose के लिए, fruits, honey, corn syrup, fructose के लिए, fruit और honey, galactose और maltose के लिए, these do not occur in free form of foods, जो galactose है, यह direct नहीं मिलता है, free form में नहीं रहता है, food में, आगे हम बात करेंगे, disaccharide के बारे में, galactose जो मैं आप लोगों को बात किया था, पहले ही, कि यह milk sugar हम बात करते हैं, lactose, sorry, lactose, milk sugar में बात करते हैं, और यह जो disaccharide में, हम आगे बात करते हैं, अब यहाँ पे जो maltose है, यहाँ पे clear दिया हुआ है, इसके बात में, पीछे मैंने discuss किया था, maltose के बारे में, so, दो units जूटते हैं, उस condition में होता है, so, disaccharide के बारे में, अगर हम बात करते हैं, तो इसमें आता है, sucrose, lactose, lactose, so, sucrose कहां से मिलता है, cane and wheat sugar से मिलता है, मतलब कि sugar cane से आप बात कर सकते है, lactose, जो मैंने पहले आप से बोला था, milk and milk product से मिलता है, maltose, जो की malt of, malt and cereal से मिलता है, अब malt क्या है, basically, जो malt, आपको यहाँ पे समझ में नहीं आएगा, थोड़ा समय हिंट दे देता हूँ, malting की एक process होती है, वो process क्या है, जब हम beer बनाते है, right, so, beer बनाने के case में, वहाँ पे malting होती है, अब beer बनता कैसे है, तो beer बनता है, jaw से, ठीक है, अब jaw कहां लेके आते हैं, so, उस condition में जो jaw होता है, उस jaw को सबसे पहले हम germination कराते हैं, germination कराने के बाद से, सबसे पहले हम jaw लिए, jaw लेने के बाद से, पानी में dip किये, dip करने के बाद से, पानी को drain कर देते हैं, फिर उसके बाद से, उसकी germination कराते हैं, जब germination हो जाता है, फिर हम उसक में जो जर्मिनेशन होती है उस जर्मिनेशन को clean drying में निकाल देते हैं और फिर जो product बनता है वो malt बनता है और फिर आगे जाके उसकी further processing करते हैं वाटर के साथ उसकी investigation करते हैं मतलब grinding करते हैं फिर micro organism होता है Saccharomyces cerevisi उसके साथ में हम fermentation कराते हैं कुछ इसमें flavor के लिए flavor के लिए भी जालते हैं जैसे hopes डालते हैं adhumilone cohumilone और फिर fermentation कराते हैं जो micro organisms होता है sacromyces cerevisi हम इसमें use करते हैं so sacromyces carl vergenesis भी use करते हैं तो बहुत तरह के process इसमें होते हैं फिर आगे जाके ये beer बन जाता है तो ये malt वहां से लिया गया है और बाकी और भी malt की बात करें तो malted product होते हैं so malted product की जैसे हारलिक्स हो गया बूश्ट हो गया बॉश्ट हो गया बॉर्न बीटा हो गया ये सारे malted product हैं तो simply जो jaw होता है उसी case साथ में ही हम उसकी germination कराते हैं और germination कराने के बाद से हम further उसकी किलन ड्राइंग करते हैं और फिर हलकी से इसकी roasting भी करते हैं normally किलन ड्राइंग में होई जाता है बारले है इंगलिश में जो नाम है बारले बोलते हैं बारली उसके मतलब जो है ठीक है so cereal products already आप लोग को पता है धान गोई है उजार वाजरा मक्रा आगे आता है polysacrite के बारे में बात करते हैं so polysacrite जो की digestible polysacrite है वो है starch and dextrin starch and dextrin so इसमें कहां कहां से मिल जाता है grains से मिल जाता है vegetables especially roots and tubers and legumes so यहां से मिल जाता है यह legumes मतलब की दाले ठीक है glycogen जो है meat products and seafood से हमें मिलता है जो की यह digestible है digest हो जाते है हमारी body में अब आगे आता है indigestible जो की हमारी body में digest नहीं होते है so उस condition में है cellulose, pectine and gums अब cellulose, pectine and gums में कौन-कौन सा आ जाता है तो यहां पर देखेंगे stalks and leaves of vegetable जो पत्ते होते हैं वो cellulose होते हैं जो stalk होता है वो भी cellulose होता है stalk मतलब कि यह आप यह समझ सकते हैं कि जैसे धान की खेती करते हैं उसका जो straw है तो वो stalks समझ सकते हैं वो सारे के सारे cellulose materials बनने होते हैं outer coats of seeds, fruits, plant secretions and seeds so यह सारे चीज जो होते हैं वो cellulose material होते हैं और मैं आप लोगों को बहुत ही simple language में आप लोगों को बोलता हूं और यहां पर gums भी दे रखा है और गम्स के बारे में बात करें पैक्टिन के बारे में बात करें तो पैक्टिन जो जादे अगर हमें मिलता है अगर a good source की बात करें पैक्टिन के बारे में तो पैक्टिन हमें गुवावा, अमरूद, मराथी में उसे पेरू कहते हैं तो उसमें पैक्टिन के जो substances होते हैं पैक्टिन जो substance होता है काफी जादे अच्छा होता है और भी अगर आप पैक्टिन, कमर्सियल पैक्टिन कहां से लेते हैं अप पैक्टिन की जरूरत बढ़ती है जेल फॉर्मेशन में जब हम जैम बनाते हैं उस टाइम पे पैक्टिन की हमें काफी जादे आवश्यक्ता होती है तो commercial pectin कहां से निकालते हैं आप सभी लोगोंने orange देखा होगा ठीक है तो orange जब orange का जो छिलका उतारते हैं उसे हम peel कहते हैं तो peel जब हम उतारते हैं तो उसके अंदर देखेंगे छिलके के अंदर वाले पार्ट पे white white color के जो fibers होते हैं तो उस fibers में भी क्या होता है पैक्टिन होता है तो normally commercial level पे हम वहां से भी पैक्टिन निकालते हैं बाकि हम guava से भी पैक्टिन extract करते हैं और ये पैक्टिन की ज़रुदत क्या बनती है जेल formation में जब हम jam बनाते हैं तो jam में jam बनाने के टाइम पे क्या होता है sugar, acid और पैक्टिन का जो ratio balance में होना चाहिए तो उस condition में ही jam की settling हो जाती है fruit jam की gel बनती है नहीं तो नहीं बनती है तो पैक्टिन की वहां पे मातरा होने चाहिए basically हर food में पैक्टिन होता ही होता है ठीक है gums भी आप लोग को पता है जैसे की guar gum है और भी exudates होते हैं यह सारे gums उसके बाद से बबूल का जो गम होता है यह काफी जादे हम इसको यूज करते हैं और काफी जादे हमारी body के लिए फायदा भी करता है आगे हम बात करते हैं digestion, absorption and utilization अब बेली अब यहाँ पे बाते आती हैं digestion, absorption और utilization के बारे में तो यह basically nutrition वाले point of view से यहाँ से शुरू होता है तो यहाँ से हम बाते शुरू करते हैं पहला कहां से शुरू होता है digestion carbohydrate का माउच से शुरू होता है जब हम खाना खाते हैं तो वहीं से शुरू होता है मूह सही achieving breaks of food and exposes starch and sugars to the action of enzymes अब यहाँ पे enzyme की बाते कर रहे हैं अब enzyme आपके लिए बिलकुल नया होगा so enzyme जो क्या है यह rate of chemical reaction को increase कर देता है right उसके बाद से energy कम लगती है जहाँ पे enzyme हम introduce करा देते हैं तो वो digest होने में काफी जादे time नहीं लगता है बहुत कम टाइम लगता है जब हम enzyme उसमें introduce कराते हैं so यहाँ पे क्या है achieving breaks of food and exposes starch and sugars to action of enzymes हमारे मुँव में भी जो enzymes हैं उनकी वज़े से वो क्या होता है वहीं से breakdown होना शुरू हो जाता है जैसे हम achieving करते हैं चबा-चबा के जो food खाते हैं अब यहाँ पे आता है saliva contains salivary amylase इसमें क्या बोल रहा है टाइलिन और जो saliva है उसमें होता है amylase amylase का जो main काम होता है वो carbohydrate को क्या करना ब्रेक डाउन करना अब यहाँ पे क्या जिया है it converts starch to maltose but this limits the action of salivary amylases because as the food enters the stomach the acid present in the stomach blocks the action of salivary amylase मतलब की अब यहाँ से क्या होता है it converts starch to maltose अब यह जो salivary amylase है यह starch को starch क्या है वो ही carbohydrate polysecreate वो क्या करता है इसको starch से maltose में convert कर देता है और फिर यह body में जाता है और body में क्या होता है कि acids भी रहते हैं और फिर वो अंदर जाके उसके action को block कर देते हैं लेकिन यह क्या करता है breakdown कर देता है एक बार in the stomach the acid causes hydrolysis of sucrose अब जो पेट में जाता है यह तो क्या होता है कि पेट में acids भी है so वहाँ पे bile acid का भी काम करता है bile acid होता है so pancreatic juice भी होता है so तमाम तरह के अभी में बात करूंगा in the stomach the acid causes hydrolysis of sucrose stomach में जाता है उसमें acid रहता है जो कि hydrolysis कर देता है किस चीज़ का sucrose का in the small intestine pancreatic amylase छोटी आत में क्या होता है small intestine में pancreatic amylase होता है and intestinal amylase digest starch up to the stage of maltose फिर यह maltose बनाने तक का यह आगे चलके काम कर देते हैं यहाँ पे थोड़ा सा अच्छे से बना के दिया हुए starch है salivary amylase है और pancreatic and intestinal amylase है यह बना देते हैं maltose प्लस isomaltose हमारी body में जाके बना देते हैं आगे हम बात करेंगे glycogen is also broken by these enzymes to disecrite अब जो body का glycogen है वो भी क्या हो जाता है breakdown हो जाता है जो की क्या कह रहा है glycogen is also broken by these enzymes to disecrite enzyme maltase, sucrose and lactase present in the brush borders of the columnar cells of small intestine convert disecrite to monosacrite बहुत important है क्या है एक बार और ध्यान से देखिए glycogen is also broken by these enzymes to disecrite जो glycogen है वो क्या हो जाता है breakdown हो जाता है किसकी वज़सी है enzymes की वज़से कौन-कौन से enzymes है वह ही जो amylases है right so enzyme maltase अब यह क्या है maltase भी enzyme है sucrase यह भी enzyme है and lactase यह भी enzyme है present in brush of borders of columnar cells of small intestine so यह जो तीनो enzyme है maltase, sucrase और lactase यह तीनो enzyme क्या करते है convert disecrite to monosacrite मतलब कि जो disecrite से दो जो units जुडे हुए है monosacrite के उनको क्या कर देता है दो जब unit जुडते है monosacrite के तो disecrite बनाते है तो यह जो enzymes है maltase, sucrase और lactase यह क्या बना देते है disecrite to monosacrite में और body monosacrite को ही digest करती है मतलब कि absorb करती है energy के लिए तो फिर यहाँ पर जो दे रखा है maltose so यहाँ पर आ गया maltase क्या है enzyme है क्या करेगा maltose को breakdown करेगा तोड़के कर देगा glucose प्लस glucose तो दो unit मिलते है monosacrite के तो बन जाता है disecrite बनता है क्या maltose याद रखेगा enzyme कोन आएगा यहाँ पर maltase right और भी थोड़ा सा discuss कर देता हूँ मैं आप लोगों को lactose की बात करते हैं तो lactose अब यहाँ पर इसे enzyme को breakdown करने enzyme है breakdown करेगा किस चीज को lactose हो क्या जरूत पढ़े यहाँ पर lactase क्या जरूत आगे क्या होता है breakdown होके चला गया glucose plus galactose right अब फिर से हम बात करते हैं sucrose के बारे में sucrose enzyme किस चीज की जरूत पढ़ी कौन से enzyme की sucrose क्या आगया glucose plus fructose हमारी बोड़ी क्या चीज अब जब करती है monosaccharide को right तो उसी से energy लेती है तो यह सारे breakdown हो जाते है maltose lactose और sucrose अब आगे बात करते हैं cellulose के बारे में so cellulose and other polysaccharide are not digested by enzymes जो cellulose है और other polysaccharide है जो की enzyme से digest नहीं होते है so undigested material passes to large intestine forming bulb which contains two pieces जो हमारा fickle matter है उसके रूप में जो undigestable part है जो हमारी बाडी में नहीं पच्चता है वो हमारी बाडी से fickle matter के रूप में बाहर निकल जाता है आगे बात करते हैं the end of product of carbohydrate digestion are monosaccharide इसमें कौन-कौन सा है जो end of product है carbohydrate का after digestion वो क्या क्या है glucose galactose and fructose मतलब की बाडी में सबसे पहले starch लिए मुह में क्या है amylases है enzymes है वो क्या किया breakdown किया अंदर गया हमारी बाडी में उसमें क्या है जो pancreatic और intestinal amylases है वो उस बाडी में जा गया और वो उसको breakdown किये क्या बना maltose plus isomaltose बना right अब उनको क्या करता है और भी enzymes है maltose को तोड़ने के लिए maltese आ गया glucose plus glucose फिर और भी जो है lactose है उसके लिए lactose lactose है lactose enzyme आया वो क्या किया glucose plus galactose ये भी monosacride में आ गया उसके बाद बाडी में हम सब जो chucrose है chucrose को chucrose enzyme आया वो फिर enzyme हमारी बाडी में glucose plus fructose किया अब फिर जब ये simple sugars में हो जाते हैं तो हमारी बाडी क्या करती है उनको absorb कर लेती है अब आगे हम बात करते है they are absorbed by process of active absorption by the mucosa of small instance time so body में जो small instance time में mucosa है वो क्या करता है इनको absorb कर लेता है अब हम आगे बाते करेंगे metabolism के बारे में so metabolism occurs inside the various cells of body there are two type of metabolism anabolism, building up and catabolism, breaking up so यहाँ पे बहुत ही clear से दे रखा है कि जो metabolism है उस metabolism में दो process आते है पहला आता है anabolism, मतलब building up मतलब बनाना and catabolism, breaking down मतलब की तोड़ना so अब यहाँ पे अब गर हम बात करते है so the major carbohydrate anabolic pathway are conversion of glucose into glycogen जिसे हम कहते है glycogenesis in the liver and muscles दुबारे एक बार देखिए the major carbohydrate anabolic pathway so जो major carbohydrate है वो anabolic pathway में जाते है और उनकी जो conversion हो जाती है glucose into glycogen glucose से glycogen बन जाते है जिसे हम body या फिर body का glucose कहते है और इसे इस process के कहते है glycogenesis यह competitive exams के लिए important है जो की कहाँ बनता है in the liver and muscles so muscles में यह glycogen store हो जाता है और liver में भी store होता है so the conversion of glucose into fat मैंने आपको पहले भी बोल रखा है अब फिर से आगे हम बात करते है catabolic pathways के बारे में so यहाँ पे आता है the breakdown of glucose releasing energy glycolysis and converting into usable energy ATP and the conversion of glycogen to glucose called as glycogenesis बहुत important है इस case में body में तो पहले क्या हुआ glycogenesis हुआ मतलब कि glucose glycogen में बदल गया ठीक है glucose fat में चला गया वो क्या हो गया lipogenesis जो की यहाँ पे है glycogen glucose into glycogen क्या हो गया glycogenesis यहाँ पे conversion of glucose into fat lipogenesis जो की liver और ediposteism है पहले मैं discuss किया हूँ अब यह दूसरे case में क्या बोल रहा है the breakdown of glucose releasing energy यहाँ पे energy release होती है glucose जब टूटता है breakdown होता है तो energy मिलती है energy release होती है जिसको कहते है glycolysis और इसे कहते है and converting into usable energy मतलब कि जो हमारी body उस energy को लोएगी तो उस energy को कहते है ATP so and the conversion of glycogen to glucose तो glycogen से glucose में जब convert होता है उसको हम कहते है glycogenolasis glycogenolasis अब आगे फिर हम discuss करेंगे after digestion and absorption of glucose into the blood stream it is utilized directly by the tissues for energy अब क्या कह रहा है after digestion and absorption of glucose मतलब कि पहले तो digest हुआ फिर वो हमारी body क्या करेगी absorb करेगी glucose को किसमे in the blood stream and is utilized by the tissues for energy अब हमारी body के जो भी tissues है वो energy के लिए इनको क्या कर लेते है यूटिलाइज कर लेते हैं अब हम बाते करेंगे when the absorbed glucose exceeds the body's need for energy it is stored as glycogen in the liver and muscle and excess glucose is converted to triglyceride and stored as fat in adipose tissue very important अब हम जादे मात्रा में glucose लेते हैं पहले में आपको बताया था excess amount में अगर आप carbohydrate लेते हैं तो फिर वो चेंज हो जाएगा किस में fat में चेंज हो जाएगा याद रखिएगा तो excess amount में carbohydrate नहीं लेना है जितनी requirement है आपको उतनी ही लेनी है आपको carbohydrate अब इस फिर लेना है ग्लुकोज एकसीड बॉड़ी नीज मतलब कि जो भी ग्लुकोज है बॉड़ी की जरूरत से अगर आप जादे लेते हैं किसके लिए इनर्जी के लिए अब वो किस चीज में चेंज होता है stored as glycogen in the liver glycogen के रूप में वो चेंज होके कहां पे चला जाता है लिवर में store हो जाता है muscle में store हो जाता है और अगर जादे मातरा में glucose लेते हैं तो वो convert हो जाता है triglyceride में and stored as fat in adipose tissue adipose tissue body में मैंने पहले बताया है वहाँ पे जाके store हो जाता है अब क्या है अब हम बाते करेंगे requirements में तो क्या क्या requirements है so as carbohydrate is utilized as main source of energy पहले मैं आपको बता चुका हूँ कि main source of energy है यह carbohydrate at least 40% of total energy in the food should come from carbohydrate मतलब कि 40% जो energy है वो कहां से आती है total energy का जो 40% है वो carbohydrate से आता है in our country 60-80% of days energy needs are met from carbo hydrate 7-80% जो भी हम carbo hydrate अपनी daily life में लेते है एक जो Indian होता है in the form of starch furnished by cereals and purses जो की form starch के form में रहता है जो की हम लेते हैं कहां से cereals से और pulses से लेते है मतलब की जो धान गे हो जो आरबाजरमका और दालें दालों में जह है मूंग डाल है उसके बाद से अरहर की डाल है तमाम तरह की डाल है so gram है chickpea है so in developed countries only 30-40% of days energy needs are met from carbo hydrate जो developed coffee जो अमीर countries है वहां पर लगभग carbo hydrate से सिर्फ 30 से लेके 40% ही energy के लिए utilize किया जाता है अब हम बते करेंगे आप से dietary fiber के बारे में जो की हमारी body के लिए जरूरत है bowel moment के लिए जरूरत है intestine में अब dietary fiber क्या है dietary fiber is defined as that portion of plant material ingested in the diet that is resistant to digestion by gastro intestinal secretion अब ये dietary fiber है जो की हमारी body क्या करती है digest नहीं कर पाती है so उस condition में क्या है it consists of क्या क्या है इसमें it consists of hemicellulosis cellulose, lignin oligosaccharide, pectins gums and waxes so इनको हमारी body क्या करती है digest नहीं कर पाती है so some bacteria in the large intestine can be degrade some components of fiber releasing products that can be absorbed into the body and used as energy source so कुछ जो micro organisms हैं कुछ bacteria हैं जो कि large intestine में होते हैं वो क्या करते हैं इन components को fibers को भी degrade करते हैं और फिर उसमें से कुछ product release करते हैं और वो product हमारी body absorb कर लेती है अब आगे बाते करते हैं some bacteria in the large intestine can degrade some components of fiber releasing product that can be absorbed into the body and used as energy source जो अब यहां पे क्या आता है two categories of fiber are found in food जो दो categories हैं fiber की उनके बारे में हम जिक्र कर लेते हैं यहां पे क्या कह रहा है crude fiber crude fiber is defined as redigy remaining after the treatment with hot sulfuric acid alkalic and alcohol जो यहां पे क्या कह रहा है जो crude fiber उसको कैसे define किया जा रहा है कि हम उसको treatment करते हैं किसके साथ में hot sulfuric acid और alkali और alcohol के साथ हम treatment करते हैं और जो बचा हुआ fiber रह जाता है उसको हम crude fiber कहते हैं आगे है the major component of crude fiber is polysaccharide called cellulose जो की polysaccharide है जिसे हम cellulose कहते हैं आगे फिर बात करता है crude fiber is a component of dietary fiber so very important है bowel movement के लिए जरूरी है weight loss करने के लिए जरूरी है cholesterol level को reduce करने के लिए dietary fiber जरूरी है तो कहां पे main source क्या है crude fiber is component of dietary fiber जो की कहां से है cellulose से आता है so several other carbohydrate and related compounds called pectins, hemicellulose, lignins are the second category found in plant and are also resistant to digestion so ये भी जो हमारे साथ में pectins है, hemicellulose है, lignins है ये जो secondary है second category में आते हैं जो की plants में मिलते हैं वो भी हमारी body में digest नहीं होते हैं तो इनको भी उसी में select किया गया है so those together with cellulose are collectively known as dietary fiber so जो cellulose के साथ में आ जाता है और उसको हम फिर क्या कहते हैं dietary fiber कहते हैं अब यहां पे जो दिया हुआ है types of fiber के बारे में बात हुई है so कौन कौन से types है fiber के, so there are two types of fiber अब यहां पे क्या है soluble and insoluble fibers इसमें क्या गया है the food source and action of these in the body is given in the table में बताये गया है कि कौन कौन से fiber होते हैं जो की soluble है और कौन कौन से जो है insoluble fibers है तो यहां पे हम बाते करते हैं soluble fibers के बारे में so soluble fibers कौन कौन से है so gums, pectin और mucilases यह तीन कर रखें याद रखेंगा आने वाले जो chapters है आने वाले जो आपकी study है उसमें gums, pectins और mucilases के बारे में काफी जादे जिक्र होगा gums से बहुत जादे product बनाए जाते हैं ठीक है pectin है pectin बहुत जादे requirement है jam बनाने में marmalade बनाने में pectin की requirements होती है ठीक है so major food sources कौन कौन से इनके so citrus fruit, apple, oats, barley, legumes so इन सब चीजों से आपको मिल जाता है क्या gums, pectins और mucilases अब इनका action क्या होता है body में body में लोग work क्या करते हैं ये जो components है so delay gastrointestinal transit gastrointestinal की जो running है उसको क्या करते हैं थोड़ा सा delay करते हैं आगे है delay glucose absorption so body में जो हम glucose जो body absorb करती है उसको भी थोड़ा सा late करते हैं lower blood cholesterol बहुत ही clearly दे रखा है blood cholesterol को क्या करता है low करता है, मतलब कि कम करता है क्योंकि फायदे मन्द है ठीक है, गम्स में आ जाता है guar gum है, ठीक है Arabic gum है, gum Arabic so gum से बहुत जादे products भी बनाया जाते हैं, जो कि हमारे लिए काफी जादे beneficial होते हैं, ठीक है अब यहाँ पे अगर हम बाते करेंगे insoluble fibers की बारे में so यह भी हमारी body के लिए जरूरी है insoluble fiber इन फे क्या आता है cellulose, hemicellulose और lignin यह याद करके रखना है आप लोगो cellulose, hemicellulose और lignin, so इसमें क्या क्या आता है whole wheat product right, wheat bran whole grain breads cereals and vegetables like green peas beans cabbage, ठीक है और lignin में कौन-कौन सा आता है skin of vegetables and fruit grains याद रखिएगा, यह जो है important है, right, whole wheat products, wheat bran, whole grain breads, cereals and vegetables like green peas, beans, cabbage यह बहुँ जाद इंपोर्टेट, आप याद करके रखना किस चीज का सोर्स है, cellulose और hemicellulose, अब यह क्या करता है accelerate, gastro intestinal transit, right increase, fickle weight वही, जो की bowel moment में help करता है, और bulkness को increase कर देता है fickle matter के रूप में बाहर निकल जाता है slow starch hydrolysis जो starch की hydrolysis को क्या कर देता है slow कर देता है, और फिर आगे कहता है कि delay glucose absorption so glucose के absorption को भी क्या कर देता है, delay कर देता है अब इसमें थोड़ा सा कुछ questions है, इन questions के आप answer जरूर देना पहला जो question रहेगा formation of glycogen from non-carbohydrate sources is called इसका जो question आप comment section में जरूर देना जितने भी लोग जुड़े हुए हैं इसका जो answer आप comment section में जरूर देना और उसमें लिख देना जब भी आप इसे solve करना तो part A fill in the blank में करना, question A लिख देना, formation of glycogen from non-carbohydrate sources is called, यहां पर आप लोग को लिख देना है, comment section में दूसरा है, question extra calories from glucose are deposited in the body as दुबारा, extra calories from glucose are deposited in the body as, right यह भी लिखना है आप लोग को आगे, the starch splitting enzyme is starch को split करने के लिए कौन-कौन सी enzyme की जरूत पढ़ती है वो भी लिख देना, already मैं lecture में आप लोग को बता चुका हूँ, आगे आता है saliva contains the enzyme यहां पर क्या है, dot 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 means fill in the blank, which acts upon starch, repeat करता हूँ saliva contains the enzyme dot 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 means fill in the blank which acts upon starch, यहां पर fill in the blank question number लिखना part A question number 4 और उसका answer यहां पर आपको डालना है, उसके बाद question number 5 है, the hormone, अब यहां पर आए, fill in the blank, dot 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 क्या आए गए यहां पर भरना है आपको secreted by the cells of the isolates of the legracans help in utilization of sugar by the tissues, दुबारा मैं पढ़ता हूँ इसको, the hormone dot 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 means fill in the blank secreted by the cells of isolates of langerhans helps in utilization of sugar by the tissues, अब इसका जो part B है, part B का क्या करना है, आप लोगो को इसका answer लिखना है, right answer लिखे, आपको मेरे पास send करना है, और अपना जो google classmate है, आप लोगो सब को मिला हुआ है, तो google classmate पे आप लोगो सारा send करेंगे what are amylases, right amylases क्या क्या है, इसके बारे में लिखके आप question solve करेंगे और google classmate पे सबसे पहले आप blank sheet पे लिखेंगे photo click करेंगे, pdf बनाएंगे और google classmate पे डाल देंगे, ठीक है what are amylases, उसके बाद से state three good sources of cellulose, ठीक है बहुत short form है, यह आज का work है आज आपको यह करके lecture सुनने के बाद से, lecture complete करने के बाद से, तुरंत यह work करना है और google classmate पे डाल देना है, ठीक है state three good sources of cellulose इसके बारे में बताना है आगे है, part b का question number three, give example of two disaccharides and their source indite दुबारा बढ़ता हूँ, give example of two disaccharides, बहुत आसान question है, और आप लोग को यह complete करना ही है, आज के ही दिन, आज का जो दिन क्या है, पांच अक्टूबर 2020 है, आज ही complete करके google classmate पे आप लोग को डालना है इसका answer, मैं check करूँगा और आपके पास भेजूँगा, give example of two disaccharides and their source in the diet, ओके, अब यहाँ पे फिर से अगला जो दे रखा है, list the function of carbohydrate, कार्बो हाइड्रेट का function क्या है, ठीक है, तो इसके बारे में भी आप लोग को लिखना है, इसका notes मैं अभी भेज दे रहा हूँ, ठीक है, so आप लोग को आसानी से मिल जाएगा, अब फिर यहाँ पे जो अगला question है, detailed question है, describe the digestion of carbohydrate, carbohydrate जो की कैसे digestion होता है carbohydrate का, उसके बारे में आपको detailed question लिखके आप लोग को भेजना है मेरे पास, right, so यह भी question आप मेरे पास send करेंगे, अगला है classify carbohydrate, carbohydrate को कैसे classify करते हैं, write in detail about the main properties of various classes of carbohydrate, so इसके बारे में भी आपको मुझे भेजना है, so यह सारा complete करने के बाद से, आप मुझे आज के ही दिन, आप मुझे सारा Google Classmate पे भेजेंगे, और इसके जो notes है, मैं आपको notes भी provide करा दे रहा हूँ, ताकि आप अच्छे से वहां से लिखें और इस assignment को complete करें, और हमारे पास इसको भेजें, फिर उसके बाद से हम आने वाले दिनों में अगला chapter पढ़ेंगे, और आज का दिन, आज का जो lecture है, आज यहीं पर खत्म करते हैं, आप सारे लोग इस सारे questions को, question मैं एक बार और दिखा देता हूँ, इन questions को आप सारे लोग solve करना और solve करने के बाद से, question solve करने का तरीका में बता देता हूँ, part A, अगर मालीजे कि इसके comment section में डालना है, तो लिखेंगे part A, right, ठीक है, और question first और उसका answer, ठीक, दूसरे का, same ऐसे लिखेंगे, part B, sorry, part A, question 2, उसका answer लिख देंगे, और फिर part A, question 3, starts splitting in time, इसका answer लिख देंगे, same ऐसे ही, 4, 5, अगर part B का देखना है, तो part B, अब यह long questions है, तो इसको आप PDF form में ही आप डालेंगे, right, so, part A का तो आप comment section में ही डाल देना, और part B का आप PDF बनाके, Google Classmates पे आप हमारे साथ में डालेंगे, उसको मैं चेक करूँगा, फिर मैं आपके पास भेजूँगा, so, आज का जो lecture है, और मैं यही पे खत्म करता हूँ, फिर से हम मिलते हैं, आज ही, 5 October 2020 को ही, जूमैप पे हम आपका live lecture लेंगे, और जो भी आपकी queries होंगी, उन queries को मैं आपके साथ में solve करूँगा, so, ठीक है, तब तक के लिए, धन्यवाद, नमस्कार, मिलते हैं अगले lecture में, lecture आज ही continue करूँगा, आपके WhatsApp ग्रूप पे मैं send कर रहा हूँ, लिंक send कर रहा हूँ मैं, जूमैप का जो लिंक है, मैं आपके WhatsApp ग्रूप पे send कर रहा हूँ, और आशा करता हूँ कि आपके जो पुराने जो lectures हैं, वो पूरे आप लोग complete कर लिये होंगे, और जो हमने पहले जो lectures लिये थे, उनको काफी आप याद कर लिया होंगे, तो ठीक है, चलिए मैं अब lecture को यहीं पे end करता हूँ, धन्यवाद,